Hello friends, very good morning. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे। तो आज का यह सेशन जो है काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है। आज इस सेशन में हम बात करेंगे यहाँ पे question bank for staff welfare and industrial related. तो इसके अंदर काफ़ी एमसीक्यूज़ जो है तो हम सॉल्व करेंगे, जो कि आपको S N W L I का जो एग्ज़ाम होने वाला है आपका अपकमिंग एग्ज़ाम, उसमें काफ़ी हेल्प करेगा। और इसमें काफ़ी वाइड वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस जो हैं तो कवर किए गए हैं। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। वीडियो अगर अच्छा लगे तो अपने फ्रेंड्स एंड कलीग के साथ ज़रूर शेयर करिए। ओके, साथ में यह वीडियो जो है तो एलडीसी ग्रुप बी के जितने भी एग्ज़ाम हैं जिसमें एस्टेब्लिशमेंट सेक्शन कवर होता है उन सभी में काफ़ी हेल्पफुल होगा, क्योंकि इसमें भी जो है तो ऐसे क्वेश्चंस हैं जिनका लेवल काफ़ी अच्छा है। तो please stick with the video. Start करते हैं यह सेशन। सबसे पहले क्वेश्चंस को ध्यान में रखते हैं यहाँ पे कि पहला क्वेश्चंस क्या कह रहा है। तो आइए बात करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है यहाँ पे, which department welfare inspector works under. तो कल्याण निरीक्षक किस विभाग के अधीन कार्य करता है? तो इसका आंसर होगा that is a personnel department या कार्मिक विभाग। ठीक है, तो कल्याण निरीक्षक जो हैं वह पर्सोनल डिपार्टमेंट के अंदर कार्य करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, कर्मचारी हित निधि समिति का मुख्यालय स्तर में अध्यक्ष कौन होता है? The staff benefit fund is headed by president in headquarter level. तो हेडक्वार्टर लेवल पे अगर बात करें तो ऑप्शन दिया है GM, PCPO, welfare officer and deputy CPO. तो पीसीपीओ जो होते हैं वह बेसिकली स्टाफ बेनिफिट फंड को हेड करते हैं या प्रेसिडेंट होते हैं in the headquarter level. So option number B is the right answer, principal chief personnel officer is the right answer. इसके अलावा अगर हम यहाँ पे जैसा कि स्टाफ बेनिफिट फंड के अंदर एक प्रेसिडेंट हो गया या उस फंड का चेयरमैन हो गया और साथ में एक जो है तो सेक्रेटरी का भी पोस्ट होता है। तो हेडक्वार्टर लेवल पर जो सेक्रेटरी होते हैं वह वेलफेयर ऑफिसर होते हैं। सेक्रेटरी कौन होते हैं? वेलफेयर ऑफिसर। तो welfare officer that is nominated by GM is act as a secretary, ठीक है, एट अ जोनल और हेडक्वार्टर लेवल। ठीक है, तो इसको भी आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा अगर हम बात करें यहाँ पे तो डिवीज़न लेवल पर, तो डिवीज़न लेवल पर जो है तो सीनियर डीपीओ इसको हेड करते हैं स्टाफ बेनिफिट फंड को, और सेक्रेटरी जो होते हैं वह बेसिकली जो भी सीनियर डब्ल्यू एल आई है, ठीक है, senior staff and welfare inspector, जो कि नॉमिनेटेड होता है बाय डीआरएम, ठीक है, एट अ डिविजनल लेवल।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्ड की बात करेंगे। यहाँ पे पूछा जा रहा है कि who is the secretary of staff benefit fund in workshop. तो वर्कशॉप के अंदर जो है तो सेक्रेटरी कौन होता है स्टाफ बेनिफिट फंड का? ऑप्शन दिया है chief workshop manager, C W M, officer of mechanical department, officer of personnel department and option number D none of the above. ठीक है, तो जो स्टाफ बेनिफिट फंड का सेक्रेटरी है at a at a workshop level that will the, देखिए यहाँ सेक्रेटरी की बात हो रही है बेसिकली, तो सेक्रेटरी की बात करें अगर तो सेक्रेटरी जो होगा स्टाफ बेनिफिट फंड का यहाँ पे वह भी बेसिकली डब्ल्यू एल आई होगा, एक मतलब senior W L I senior staff welfare inspector होंगे, जिसको कि नामित करेंगे या नॉमिनेटेड होंगे वह सी डब्ल्यू एम द्वारा किए जाएंगे। ठीक है, तो इसका आंसर जो होगा बेसिकली वह नन ऑफ the above होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे सेक्रेटरी की बात की गई है ना कि चेयरमैन की बात की गई है। ठीक है, चेयरमैन अगर होता तो यहाँ पे officer of personnel department right answer होता। इसके बाद आते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फोर पे, कारखाने में कितने कर्मचारी से अधिक होने पर कैंटीन की आवश्यकता है। ठीक है, तो बेसिकली यह क्वेश्चन जो है आपका वह Factory act 1948 को ध्यान में रखते हुए किया गया है। तो how many employees require for necessary of canteen in workshop, तो इसके अंदर जो है इसका आंसर हो जाएगा that is 250। Option number C is the right answer, that is 250। Okay, next question पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव की बात करेंगे। बिना पावर की सहायता से चल रहे कारखाना हेतु कम से कम कितने कामगार कारखाना अधिनियम 1948 लागू होने के लिए आवश्यक है। ठीक है, तो यहाँ Factory act 1948 के लिए यहाँ पे विदाउट पावर अगर बात करें तो how many workers are required. ठीक है, सो विदाउट पावर के केस में जो है तो there are 20 workers required. So option number 20 is the right answer, option number C is the right answer. Next है क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करेंगे, कार्य के दौरान रेल कर्मचारी की मृत्यु होने पर कितने घंटे के अंदर सुपरवाइजर को सभी संबंधित अधिकारियों को सूचित कर देना चाहिए। On the death of railway employee during work the supervisor may be inform the concerned officer without within how many hours. Option दिया twenty four hour, forty eight hour, fifty six hour, sixty six hour. तो इसका आंसर हो जाएगा that is forty eight hour. So option number B is the right answer. ठीक है, तो इसके अंदर जो है तो बेसिकली कोई भी स्टाफ वर्किंग है अगर उसका डेथ हो जाता है तो इस केस में जो भी कंसर्न्ड सुपरवाइज़र है तो उसको उस एक्सीडेंट के बारे में, चाहे वह डेथ हुआ हो या कोई इंजरी हुई हो, that prevent the workers in resuming their duty, so उसको नेक्स्ट 48 आवर्स में उसको इन्फॉर्म करना है कंसर्न्ड ऑफिसर्स को। ठीक है, so option number B is the right answer. Next question पे आते हैं। यहाँ पूछा जा रहा है who is the chairman of S B F committee at a division level. तो डिवीजन लेवल पर जो एस बी एफ कमेटी होती है उसको हेड करते हैं सीनियर डी पी ओ। ठीक है, so option number B is the right answer. Okay, और यहीं पे अगर बात करूं मैं तो डिवीज़न लेवल मैंने आपको बता दिया कि जो सीनियर Staff Welfare Inspector है तो वो इसके सेक्रेटरी होंगे जो कि डीआरएम द्वारा नॉमिनेटेड किए जाएंगे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एट की बात करेंगे यहाँ पे। <clears throat> मजदूर भुगतान कानून 1936 की बात करें अगर, that means payment of wages act 1936 में यदि 1000 से अधिक व्यक्ति हों तो कितने दिनों के भीतर वेतन देना चाहिए? तो फॉर मोर देन थाउजेंड पर्सन्स तो जो पे है उसको 10 दिन के अंदर देना चाहिए। ठीक है, तो जो भी करंट मंथ का पे है तो अगले तारीख के, मतलब अगले महीने के 10 तारीख या 10 दिन के अंदर जो है तो उसका भुगतान हो जाना चाहिए। ठीक है, <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। यहाँ पे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को लेके एक क्वेश्चन है। यहाँ पूछा जा रहा है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का महापरिनिर्वाण दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो day of Mahaparinirvan day of doctor B R Ambedkar. ठीक है, तो काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, तो इसका आंसर हो जाएगा that is six December. Okay, so option number C is the right answer, that is six December. तो सिक्स दिसंबर 1956 को जो है तो उनका महापरिनिर्वाण हुआ था। इसके अलावा अगर उनके बर्थ की बात करें तो फोर्टीन अप्रैल 1891 को उनका बर्थ हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, रन फॉर यूनिटी किससे संबंधित है? तो run for unity is related with Sardar Vallabh Bhai Patel. So option number B is the right answer. ठीक है, स्टेचू ऑफ यूनिटी आपको याद होगा तो। नेक्स्ट है सतर्कता जागरूकता सप्ताह या विजिलेंस अवेयरनेस वीक को कब को सेलिब्रेट किया जाता है? First to seventh December, third twenty seven October to first November, six November to thirteen November, twenty nine October to three November. तो बेसिकली विजिलेंस अवेयरनेस वीक की बात करें अगर तो इसका सेलिब्रेशन जो होता है वह on the birth day of Sardar Vallabh Bhai Patel होता है। सो थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को जो है तो हर साल इसकी स्टार्टिंग की जाती है और थर्टी फर्स्ट अक्टूबर से छः नवंबर तक जो होता है यह विजिलेंस अवेयरनेस वीक चलाया जाता है। ठीक है, तो इस बार का जो विजिलेंस अवेयरनेस वीक है वह थर्टी फर्स्ट अक्टूबर 2022 से सिक्स नवंबर 2022 तक रहा और जिसका थीम था corruption free India for a developed nation. ठीक है, तो यह थीम भी कई बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है, इसलिए आपको इस थीम को भी याद रखना है, corruption free India for developed nation. Next है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की बात करेंगे तो इसमें कोई आंसर सही नहीं है, इसका आंसर होगा that is thirty first October to six November. Next है सद्भावना दिवस कब मनाया जाता है? सद्भावना दिवस ट्वेंटी अगस्त, ट्वेंटी वन मई, ट्वेंटी जुलाई, नाइनटीन जनवरी। तो इसका आंसर हो जाएगा दैट इज ट्वेंटी अगस्त। तो सद्भावना दिवस होता है basically that is goodwill day, यह मनाया जाता है हर साल ट्वेंटी अगस्त को। ठीक है, that is the birthday of Rajiv Gandhi. ठीक है, तो राजीव गांधी के बर्थडे पर जो है सद्भावना दिवस या गुडविल डे मनाया जाता है। ठीक है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। <coughs> नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। यहाँ पे अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस अभी हमने मनाया on the day on the date twenty first June. Twenty first June is the right answer. Question number fourteen की बात करेंगे, भारतीय रेल के कर्मचारी कल्याण निधि का गठन किस वर्ष हुआ? तो कर्मचारी कल्याण निधि that is staff benefit fund कब का फॉर्मेशन जो है कब किया गया भारतीय रेलवे के अंदर? तो staff benefit fund scheme is functional on Indian Railway since 1931। So option number A is the right answer. ठीक है, and this fund is manage managed by a committee that is Central Staff Benefit Fund Committee. ठीक है, C S B F C. Okay, तो स्टाफ बेनिफिट फंड के अंदर जो एनुअल ग्रांट होता है वह हर फाइनेंशियल ईयर की स्टार्टिंग दैट इज फर्स्ट अप्रैल को जो है तो रेलवे रिवेन्यूज द्वारा रेलवे रिवेन्यूज द्वारा जितने भी एम्प्लॉय उस फाइनेंशियल उस फाइनेंशियल ईयर में मतलब थर्टी फर्स्ट मार्च को जितने भी एम्प्लॉय होते हैं तो रेलवे उसके अकॉर्डिंग जो है तो पर कैपिटा बेसिस पर जो है एट हंड्रेड रुपीज़ का एलोकेशन कर देता है स्टाफ बेनिफिट फंड के अंदर। ठीक है, तो थर्टी फर्स्ट मार्च को एलोकेशन जो है तो पर कैपिटा बेसिस पर रेलवे द्वारा किया जाता है। ठीक है, और यह एनुअल ग्रांट जो होती है इसका सोर्स बेसिकली कई सोर्स हैं जिसमें रेलवे रेवेन्यूज एक अहम सोर्स है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की बात करेंगे।
कर्मचारी कल्याण निधि समिति में कौन नहीं होते? स्टाफ बेनिफिट फंड कमेटी की बात करें तो उसके मेंबर्स कौन नहीं होते? तो प्रेसिडेंट होते हैं, उसके प्रेसिडेंट होते हैं, सेक्रेटरी भी होते हैं, यूनियन के रिप्रेजेंटेटिव्स भी होते हैं उसके अंदर, कैशियर का ऐसा प्रोविज़न नहीं है यहाँ पे। सो ऑप्शन नंबर डी जो है is the right answer for this question. Question number 16 की बात करेंगे, यहाँ पे पूछा जा रहा है आपसे भारतीय रेलवे में कारखाना कैंटीन किस विभाग की देखरेख में संचालित होती है? तो कॉमर्शियल है, मैकेनिकल है, इंजीनियरिंग है और पर्सनल है। तो कारखाना कैंटीन जो है दैट मीन्स कारखाना कैंटीन भी दो बेस पर होती है, एक स्टेचुटरी बेसिस पर होती है, एक नॉन स्टेचुटरी बेसिस पर। स्टेचुटरी बेस बनाया गया है फैक्ट्री एक्ट को, तो फैक्ट्री एक्ट 1948 के अकॉर्डिंग जैसा कि आपने देखा कि जितने भी एम्प्लॉय अगर 250 और मोर एम्प्लॉयज़ अगर वर्क कर रहे हैं उस फैक्ट्री के अंदर तो वहाँ पे कैंटीन का प्रोविज़न देखने को मिलता है आपको। तो ये तो स्टेचुटरी बेस हो गया। इसके अलावा नॉन स्टेचुटरी बेस पर बात करें अगर तो सपोज़ कोई कारखाना है जहाँ पे जिसके एम्प्लॉयज़ जो हैं बेसिकली मोर देन 25 और लेस देन 100 हैं, ठीक है, 25 से 100 तक के एम्प्लॉयज़ जो हैं तो उसके अंदर काम करते हैं, तो no profit no loss basis पर जो है तो वहाँ भी कैंटीन का प्रोविज़न किया जा सकता है, ठीक है। तो इस आधार पर जो है तो कारखाना कैंटीन की बात हो रही है यहाँ पे। फैक्ट्री एक्ट के अंदर कैंटीन की देख रेख को जो है वह कार्मिक विभाग द्वारा या पर्सनल डिपार्टमेंट द्वारा किया जाता है, ठीक है। देखिए बहुत अजीब सा क्वेश्चन है, 30 जनवरी को मौन दिवस कितने मिनट के लिए मनाया जाता है? तो मौन दिवस जो होता है या साइलेंस जो होता है वो बेसिकली 30 जनवरी को हम मौन दिवस क्यों मनाते हैं? बेसिकली इस दिन जो है तो हमारे राष्ट्रपिता, देश के राष्ट्रपिता श्री मोहनदास करमचंद गांधी, महात्मा गांधी का डेथ हुआ था। तो ऑप्शन नंबर इसका आ जाएगा दैट इज़ 2 मिनट के लिए मौन मनाते हैं, तो ऑप्शन नंबर सी आंसर होगा इसका। नेक्स्ट है 30 जनवरी को मनाया जाने वाला मौन दिवस किससे संबंधित है? इसका आंसर हमने अभी दे दिया, that is Mahatma Gandhi. Next question है, what is the deduction of income tax on amount given under the employee welfare fund? तो deduction of income tax option दिया है no any amount, 10% of total amount, 5% of total amount, none of the above. तो जो amount given under the employee welfare fund, ठीक है, तो इसके अंदर जो है तो यह अमाउंट बताइए टैक्सेबल है कि नहीं है या कितना टैक्स टैक्सेबल है, इस बेस पर जो है तो इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। मैं चाहता हूँ इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में करें। 19 क्वेश्चन नंबर 19 का आंसर आप कमेंट बॉक्स में बताएं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 20 की बात करेंगे यहाँ पे। Children education allowance may be given from which fund? SBF, that is Staff Welfare Fund, Revenue, Advance, none of the.
तो चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस में be given from revenue fund. Option number B is the right answer. Children education allowance वर्तमान में जो है अभी बाईस सौ पचास रुपये पर मंथ दिए जाते हैं, ठीक है। तो रीइंबर्समेंट ऑफ एक्सपेंसेस जो होते हैं on education of school going children has been introduced from first September 2018। तो यह जो सी ई ए स्कीम है यह फर्स्ट सितंबर 2008 से स्टार्ट की गई। इसके अंदर नर्सरी क्लास से जो है तो क्लास ट्वेल्व तक के बच्चों को कवर किया गया है। नर्सरी क्लास बोले तो two classes prior to class one, ठीक है, जैसे एल के जी, यू के जी, फिर क्लास वन होता है, तो एल के जी से लेके जो है तो ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक का जो है कवर किया गया है। इसका जो अपर एज है वह ट्वेंटी ईयर्स है। इसके अलावा अगर कोई डिसेबल्ड चिल्ड्रन है जिसका मिनिमम डिसेबिलिटी जो है फोर्टी परसेंट है तो उसके लिए यह एज ट्वेंटी टू ईयर्स है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। इसके अलावा हॉस्टल सब्सिडी की बात कर लें तो छः हज़ार सात सौ पचास रुपये पर मंथ रहता है अगर आ, कोई रेसिडेंशियल स्कूल में पढ़ रहा है जिसका कि जो होम है वह मोर देन फिफ्टी किलोमीटर है, ठीक है, तो इस केस में उसको छः हज़ार सात सौ पचास रुपये पर मंथ हॉस्टल सब्सिडी भी दिया जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन की बात करेंगे। S B F assistant is given to non gazetted staff for the education of. तो S B F that is staff benefit fund के अंदर जो असिस्टेंट मिलता है, ठीक है, for the non gazetted staff that is class C and class D employees को for the education of higher technical and vocational education के लिए मिलता है। So option number A is the right answer, ठीक है। तो कोई कई हायर टेक्निकल जैसे सपोज इंजीनियरिंग कोर्सेस हो गए या फिर एम बी ए हो गए, एम सी ए हो गए, ठीक है, या और भी अदर डिग्री कोर्सेस हो गए, तो उनके लिए जो है तो यह पैकेज दिया जाता है from the staff benefit fund. Next question देखिए यहाँ पे, अराजपत्रित कर्मचारियों को स्टाफ बेनिफिट फंड की उच्च तकनीकी और व्यवसायी शिक्षा के लिए पूरे वर्ष में अधिकतम कितनी राशि प्रदान की जाती है? तो इस केस में हम बात करेंगे यहाँ पे तो जो अराजपत्रित कर्मचारी हैं उनको पंद्रह सौ रुपये पर मंथ दिया जाता है। तो इस हिसाब से फिफ्टीन हंड्रेड इंटू ट्वेल्व करेंगे तो एटीन थाउजेंड रुपीज़ जो है तो उनको पूरे वर्ष में अधिकतम छात्र वृत्ति राशि दी जाती है। So eighteen thousand option number D is the right answer. Next question पे आते हैं। <clears throat> क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, एस बी एफ फंड में किस शिक्षा हेतु निधि प्रदान नहीं की जाती? तो हमने अभी देखा इंजीनियरिंग होता है, मेडिकल होता है, ठीक है, अदर डिग्री कोर्सेस and class twelfth. तो यहाँ पे जितने भी आपके प्रोफेशनल या टेक्निकल और वोकेशनल कोर्सेज होते हैं तो उनके लिए जो है तो स्टाफ बेनिफिट फंड से वार्षिक रूप में फंड दिया जाता है। इसके अलावा जो ट्वेल्थ क्लास का है इसके लिए फंड प्रोवाइड नहीं किया जाता है। ठीक है, so option number D is the right answer. Next है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर की बात करेंगे। After the death of railway employee how much amount of funeral is provided from staff benefit fund. ठीक है, तो इस केस में हम फ्यूनरल की बात करें तो स्टाफ बेनिफिट फंड से जो है, स्टाफ बेनिफिट फंड का स्कीम जो है इसके अंदर अगर कोई एम्प्लॉयज़ है उसका डेथ हो जाता है तो as per this scheme for providing immediate relief to families of railway servants who dies while in service, तो उसको पच्चीस हज़ार रुपये का इमीडिएट रिलीफ दिया जाता है। ठीक है, तो after the death of railway employee, ठीक है, एज डाइज, अगर कोई रेलवे एम्प्लॉयज़ है वाइल इन सर्विस डाई करता है और इस केस में जो है तो इमीडिएट रिलीफ उसको पच्चीस हज़ार रुपये का दिया जाता है। ठीक है, पहले यह रिलीफ जो है तो पंद्रह हज़ार रुपये का हुआ करता था। ठीक है, लेकिन अभी इसको बढ़ा के कितना कर दिया गया amount, that is twenty five K कर दिया गया है। ठीक है, तो अभी जो अमाउंट है यह ट्वेंटी फाइव के है। ओके, पच्चीस हज़ार रुपये का इमीडिएट रिलीफ दिया जाता है रेलवे की तरफ से from staff benefit fund. Next है, यदि कोई कर्मचारी गर्ल चाइल्ड अडॉप्ट करता है तो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना के अंतर्गत कर्मचारी कल्याण निधि से कितनी राशि प्रदान की जा सकती है? इसका भी आंसर आप कमेंट बॉक्स में दें यदि आपको पता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव का आंसर, कि इसका आंसर क्या होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है, यदि कोई कर्मचारी को रेलवे हॉस्पिटल में मृत्यु हो जाती है तो कर्मचारी के आश्रितों को बॉडी ले जाने हेतु कितनी राशि दी जा सकती है? Five thousand, ten thousand, twenty thousand, इनमें से कोई नहीं। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा that is ten thousand. Option number B is the right answer. Next question पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, किसी संस्थान में अधिकतम कितने कर्मचारी कार्यरत होने पर वेलफेयर ऑफिसर की नियुक्ति होना आवश्यक है? ये देखिए, ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, क्योंकि ये आपके एग्जाम में लगातार इन सभी क्वेश्चंस की डिमांड आती रहती है कि कितने एम्प्लॉयज़ या वर्कर पर जो है तो कौन सी स्पेशल पोस्ट का होना अनिवार्य है। तो इस बेस पर अगर हम बात करें तो कोई भी फैक्ट्री है जिसके अंदर 500 या उससे अधिक का स्टाफ है या वर्कर्स कार्यरत हैं तो इस केस में वहाँ पे वेलफेयर ऑफिसर का होना अनिवार्य है। So option number A is the right answer. इसके अलावा हम कुछ चीज़ें और देख लेते हैं, जैसे कैंटीन का मैंने आपको बता दिया, section 46 of factory act 1948 के तहत जो है तो 250 या मोर एम्प्लॉयज़ अगर कार्यरत हैं तो वहाँ पे कैंटीन होगा। ठीक है, फर्स्ट एड बॉक्स जो होता है बेसिकली वह वन फॉर एवरी 150 वर्कर्स होता है। तो एक फर्स्ट एड बॉक्स या एक कप बोर्ड जो है तो वहाँ पे होना चाहिए फॉर एवरी 150 वर्कर्स। तो 150 वर्कर्स के लिए जो है तो एक फर्स्ट एड बॉक्स। इसके अलावा एम्बुलेंस रूम की बात करें अगर तो 500 या उससे ज़्यादा वर्कर कार्यरत है तो एक एम्बुलेंस रूम होगा। ठीक है, एक कृषि कृषि का इसका भी प्रावधान किया गया है। अगर कोई फैक्ट्री है उसके अंदर 30 या उससे अधिक महिलाएं कार्यरत हैं तो उनके 6 साल या उससे कम के बच्चे के लिए जो है तो उसके पालन पोषण के लिए, ठीक है, वहाँ पे एक क्रिच का प्रोविजन प्रावधान किया जाएगा। इसके अलावा 500 या उससे अधिक के वर्कर कार्यरत हैं तो वेलफेयर ऑफिसर का यहाँ पे प्रोविज़न है। ठीक है, इसके अलावा अगर मोर देन 150 मोर देन 150 वर्कर हैं तो इस केस में शेल्टर हो गया, रेस्ट रूम हो गया या लंच रूम, इसका प्रोविज़न किया जाएगा। एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रोविज़न है सेफ्टी ऑफिसर का, ये भी आपके एग्जाम में आने वाला है, जिसके अंदर जो ऑक्यूपायर है, दैट मीन्स जिसको कि फैक्ट्री का प्रबंधन संभालना है, तो ऑक्यूपायर की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि वह एक सेफ्टी ऑफिसर को एम्प्लॉय करे अपने फैक्ट्री के अंदर as advised by state government. और यह जो सेफ्टी ऑफिसर होगा वह कारखाने के अंदर 1000 या उससे ज़्यादा वर्कर हैं तो उस पर ऑक्यूपायर द्वारा इसको एम्प्लॉय किया जाएगा। नेक्स्ट है वाटर कूलर की बात करें तो मोर देन 250 पर वाटर कूलर, कैंटीन के साथ वाटर कूलर फ्री, तो 250 250 पर जो है तो वाटर कूलर का प्रोविज़न किया गया है यहाँ पे, याद रखिए। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 28 की बात करेंगे यहाँ पे, हॉलीडे होम की बुकिंग किस विभाग के द्वारा की जाती है? तो ये भी काफ़ी अट रैंडम सा क्वेश्चन है। कई जगह कार्मिक विभाग होता है, कई जगह एडमिनिस्ट्रेशन द्वारा होता है, कई जगह जो है तो इंजीनियरिंग विभाग द्वारा होता है। तो इसका आंसर भी आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें कि इसका आंसर क्या होगा। बेसिकली यह एक जोन को लेके पूछा गया क्वेश्चन है। नेक्स्ट है एसबीएफ का स्रोत कौन सा नहीं है, who is not, which is not the source of SBF. ठीक है, the amount received from penalty, तो बिल्कुल सही है, एसबीएफ का सोर्स है पेनाल्टी। ठीक है, पेनाल्टी से जो है तो एसबीएफ का काम होता है यहाँ पे। इसके अलावा अगर हम बात करें That means what, जितने भी फाइन्स रिसीट होते हैं तो वो सब जो होते हैं सोर्स होते हैं एसबीएफ का, ठीक है। इसके अलावा मैंने आपको बता दिया कि रेलवे रेवेन्यूज से जो है तो एसबीएफ को मिलता है, सो अमाउंट ऑफ रेवेन्यू भी राइट आंसर होगा। अनपेड अमाउंट पेंडिंग अबव, तो जो अनपेड वेजेस हैं बियॉन्ड थ्री इयर्स वो भी जो है तो स्टाफ बेनिफिट फंड का सोर्स हो जाता है। And the confiscation of gazetted employees the amount of PF, तो ये जो है तो ये सोर्स नहीं है, ठीक है। So option number B is the right answer. तो फाइन्स रिसीट हो गए, अनपेड वेजेस बियॉन्ड थ्री इयर्स हो गए, ठीक है, रेलवे रिवेन्यूज हो गए, and 50% of expenditure incurred by respective railways on grant of scholarship for technical education of children of railway servant during preceding years, ये जो है तो मेन सोर्स ऑफ एसबीएफ है। थर्टी की बात करेंगे यहाँ पे, the amount of recreation of other than sports under SBF may be expand for expense for which purpose. तो recreation of other than sports, मैंने आपको बताया था कि एसबीएफ जो है तो उसके अंदर टोटल 15 हेड हैं, जिसके अंदर 800 रुपीज़ को एलोकेट किया गया है, 800 रुपीज़ को डिस्ट्रीब्यूट किया गया है। तो इसके अंदर जो रिक्रिएशनल एक्टिविटीज़ होती है, रिक्रिएशनल एक्टिविटीज़ होती है, तो है रिक्रिएशन अदर देन स्पोर्ट की बात करें तो इसके लिए आठ सौ रुपये में से पच्चीस रुपये का एलोकेशन किया जाता है, ठीक है, जिसके अंदर recreational facilities, purchase of gym equipment for employees and wards, मतलब एम्प्लॉयज़ के जो आश्रित हैं उनके लिए, और साथ में हॉलीडे कैंप्स और स्टडी टूर्स का प्रोविज़न है इसके अंदर। तो यहाँ पे हॉलीडे कैंप्स हैं, एक्सटर्नल टूर कैंप्स हैं, so option number A is the right answer for this question, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी वन की बात करेंगे तो developing occupational skill of physically और मेंटली चैलेंज्ड रेलवे एम्प्लॉयज़ के अंतर्गत किस तरह के खर्च की बात की जाती है यहाँ पे। तो इसके लिए जो है तो जो भी एम्प्लॉयज़ हैं, ठीक है, वह फिजिकली चैलेंज्ड और मेंटली चैलेंज्ड हैं, रेलवे एम्प्लॉयज़ हैं, तो उनके लिए purchase of wheel chair, purchase of wheel chair की बात की जाती है यहाँ पे, सेमिनार और कैंप, ठीक है। तो यहाँ पे परचेज ऑफ व्हील चेयर जो है तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, परचेज ऑफ व्हील चेयर, ठीक है, क्योंकि वो बेसिकली जो फिजिकली डिसेबल्ड पर्सन है, ठीक है, तो उसके लिए परचेस ऑफ व्हील चेयर होना इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। So purchase of wheel chair और seminar camp is the right answer. Next है क्वेश्चन नंबर थर्टी टू की बात करेंगे, maximum amount of scholarship assistance for higher technical vocational education में भी from S B F to daughter of railway servant. तो डॉटर ऑफ रेलवे सर्वेंट्स के लिए कोई अदर से डिस्क्रिमिनेशन नहीं है, तो सेम वही जो फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ का लोकेशन होता है वही लोकेशन जो है तो इसकी डॉटर के लिए भी होता है, तो fifteen hundred in total eighteen thousand rupees right answer होगा।
At least how many workers are required under Workshop Act 1948 for, uh, workshop running with assistant of power, power. तो इस केस में अगर जैसे विद पावर अगर बात करें तो यहाँ पे 10 वर्कर्स इज रिक्वायर्ड। नेक्स्ट है 34, children below how many years can not work in the factory. ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है यहाँ पे। तो इसके अंदर अगर हम बात करें तो no child who has not completed his fourteenth years of age shall be allowed to work in any factory. ठीक है, तो अगर कोई चाइल्ड है, ठीक है, जो कि 14 साल से कम है जिसका एज, तो उसको फैक्ट्री के अंदर अलाउ नहीं किया जाएगा वर्क करने से जब तक कि वह सर्टिफिकेट ऑफ फिटनेस नहीं ला देता। ठीक है, तो सर्टिफिकेट ऑफ फिटनेस जो है एक सर्टिफाइंग सर्जन से उसको लाना होता है। ठीक है, with reference to him in the custody of जो भी मैनेजर ऑफ फैक्ट्री है, ठीक है, वह उसको on the basis of certificate of fitness उसको एम्प्लॉय करता है। ठीक है, और जो उसका एम्प्लॉयमेंट होता है उसके लिए जो उसका वर्किंग आवर्स होता है वह four and half hours per day होता है। ठीक है, इसके अलावा उसको नाइट शिफ्ट में नहीं लगाया जा सकता, तो साढ़े चार घंटे दिन में उसको काम करने का लिमिट रहता है। ठीक है, इसके अलावा यह जो सर्टिफिकेट ऑफ फिटनेस है वह 12 मंथ तक के लिए वैलिड होता है। ठीक है, तो हर 12 मंथ में जो है तो उसको फिर रिवैलिडेट कराना होता है। ठीक है, तो इस केस में यहाँ पे 21, 18, 25, तो 12 साल जो होगा इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं यहाँ पे, how many recovery from pay has been permissible under payment of wages act 1936 if society recovery is included. तो यहाँ पे देखिए सोसाइटी से मतलब है यहाँ पे कोऑपरेटिव सोसाइटी से है। ठीक है, यहाँ पे कोऑपरेटिव सोसाइटी की बात की जा रही है कि जहाँ पे कोऑपरेटिव सोसाइटी भी शामिल है। तो आपको पता होगा कि पेमेंट ऑफ वेजेस एक्ट 1936 के अंदर जो है तो रिकवरी फ्रॉम पे का प्रोविज़न किया गया है। That means what, total amount of deductions which may be made, ठीक है, जो रिकवरी होगा या अमाउंट ऑफ डिडक्शंस होगा that will be made from any wage period from the wage of any employed person shall not exceed seventy five percent for the cooperative society. तो 75% जो होगा, ठीक है, तो बेसिकली ये परसेंटेज में लिखा हुआ है, सब परसेंटेज वैल्यू है। ठीक है, तो 75% सेवेंटी फाइव परसेंटेज, ये सभी क्या है, परसेंटेज वैल्यू है, प्लीज़ रिमेंबर इट। ये सिक्सटी परसेंट और सेवेंटी परसेंट और फोर्टी परसेंट, ठीक है, ये आंसर में दिया हुआ है, ऑप्शन में दिया हुआ है। तो अगर कोऑपरेटिव सोसाइटी इंक्लूडेड है तो इस केस में जो है तो उसको सेवेंटी फाइव परसेंट जो है परमिसिबल है। इसके अलावा अगर हम इंडिविजुअल पर्सन की बात करें तो इस केस में फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो रिकवरी फ्रॉम पे जो है फिफ्टी परसेंट इन अदर केस और कोऑपरेटिव सोसाइटी के केस में यह सेवेंटी फाइव परसेंट है, क्योंकि cooperative society basically group of people होता है, ठीक है। तो ग्रुप ऑफ पीपल जो है थोड़ा सेवेंटी फाइव परसेंट बियर कर सकते हैं, लेकिन इंडिविजुअल जो है तो फिफ्टी परसेंट बियर कर पाना काफ़ी मुश्किल होता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन की बात करेंगे। If there are more than thousand people in the wage as per the payment of wages act nineteen thirty six, how many days, how many days payment will be done. मतलब मजदूरी भुगतान अधिनियम नाइनटीन थर्टी सिक्स के अंदर यदि एक हज़ार से अधिक व्यक्ति हो तो अधिक व्यक्ति हो तो कितने दिन के भीतर वेतन दे देना चाहिए, तो यह दस दिन के अंदर देना चाहिए, ठीक है। और अगर एक हज़ार से कम है तो सात दिन के अंदर जो है तो वेतन दे देना चाहिए। एक हज़ार से कम पे कितना, सात दिन का प्रोविज़न है, ये भी आप याद रखिए, ठीक है। देखिए वीडियो की लेंथ काफ़ी लंबी हो रही है, इसलिए वीडियो को हमें यहीं समाप्त करना पड़ेगा। चलिए एक क्वेश्चन जाते जाते हम और देख लेते हैं। यहाँ पूछा जा रहा है क्या, कॉम्पनसेशन, यहाँ पूछा जा रहा है compensation for permanent total disability. तो परमानेंट टोटल डिसेबिलिटी यह बेसिकली क्वेश्चन जो है तो वर्कमैन कंपनसेशन एक्ट 1923 से रिलेटेड है, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। वर्कमैन कंपनसेशन एक्ट 1923 इन्फोर्स हुआ था फ्रॉम फर्स्ट जुलाई 1924, ये भी आप याद रखिए। इसके अंदर जो है तो बेसिकली कई डिसेबलमेंट के प्रोविज़न हैं, जैसे पार्शियल डिसेबलमेंट, परमानेंट डिसेबलमेंट या डेथ का प्रोविज़न है, ठीक है। तो इसमें भी टेम्परेरी होता है, है ना। तो इस तरह से अगर बात करें तो पूछा जा रहा है यहाँ पे कि बात की जा रही है परमानेंट टोटल डिसेबलमेंट की। तो परमानेंट टोटल डिसेबलमेंट या पार्शियल डिसेबलमेंट, पार्शियल डिसेबलमेंट जो होता है उसका नेचर टेम्परेरी होता है, ठीक है। परमानेंट टोटल डिसेबलमेंट जो होता है तो इसका नेचर मतलब वह जो है तो उसकी जो लॉस ऑफ अर्निंग कैपेसिटी होगी वह किसी भी काम से वह पूरी तरह से कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है। पार्शियल डिसेबलमेंट में क्या हो रहा है, मान लो एम्प्लॉय कोई काम कर रहा है, ठीक है, मतलब कोई सपोज वेल्डिंग वर्क कर रहा है, तो वेल्डिंग वर्क में उसका हाथ चला गया, तो इस केस में वह वेल्डिंग वर्क मतलब कोई भी एक या फिर आ, कोई मतलब हाथ का कोई फिंगर चला गया, तो इस केस में जो है अब वह वेल्डिंग वर्क को उस काम को करने में वह अक्षम हो गया, तो मतलब वहाँ से उसकी लॉस ऑफ अर्निंग कैपेसिटी हो गई, तो इस केस में उसको हम बोलेंगे यहाँ पे पार्शियल डिसेबलमेंट है, ठीक है। अब परमानेंट टोटल डिसेबलमेंट के अंदर क्या हो गया कि उसकी जो अर्निंग कैपेसिटी है वह रिड्यूस हो गई इन एवरी एम्प्लॉयमेंट, मतलब वह अब किसी भी काम लायक नहीं रहा, तो that means which he has capable of undertaking at that time, कि जिस समय पे वो काम करने के लायक था, लेकिन अब due to permanent total disablement वह अब किसी भी एम्प्लॉयमेंट को करने लायक नहीं रहा, ठीक है। तो इस केस में जब भी कभी स्थायी पूर्ण अशक्तता हो जाती है, ठीक है, या परमानेंट टोटल डिसेबलमेंट हो जाता है, तो 60% of monthly salary into percentage into जो भी एज फैक्टर है उसके अकॉर्डिंग दी जाती है उसको। So option number B is the right answer. 60% of monthly wage into relevant factor जो होगा उसके अकॉर्डिंग इसकी सैलरी बनती है। अच्छा, यहाँ पे जो मंथली सैलरी है यहाँ पे बोला जा रहा है, तो जो मंथली वेज है, ठीक है, इसके लिए जो सीलिंग है वह है फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ की है, ठीक है। आप यह मत समझ लीजिएगा कि ये मंथली सैलरी जो है वह उस टाइम पे अर्न कर रहा हो यह, ठीक है। इसका जो मंथली सैलरी है या मंथली जो वेज है उसका एट प्रेजेंट अगर हम बात करें यहाँ पे, तो ऑन द डेट थर्ड जनवरी 2020 को, दैट मीन्स 3 जनवरी 2020 को जो लेबर मिनिस्ट्री ने इसके अंदर जो है यह वेज की जो सीलिंग है यह पहले 8,000 हुआ करती थी, इसको अभी बढ़ा के इसको उन्होंने 15,000 कर दिया गया है, ठीक है। तो अभी यह जो वेज सीलिंग है वो कितना कर दिया है, 15,000 रुपये की वेज सीलिंग है, ठीक है, फिफ्टीन के की वेज सीलिंग की हुई है, ओके। तो इस केस में इसका आंसर हो जाएगा 60% of monthly wages into relevant factor और 1,40,000 रुपीज़ which ever is more, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 39 की बात कर लेते हैं। Amount of compensation on permanent total disability will be at least how much. तो 1,40,000 भी आपको बताया मैंने, option number A is the right answer, ठीक है। नेक्स्ट है, यहाँ पूछा जा रहा है क्या, कार्य के दौरान नशे की हालत में दुर्घटना में मृत्यु होने पर न्यूनतम क्षतिपूर्ति की रकम कितना देय होगी। The amount of minimum compensation payable on death due to accident in case of, ठीक है, देखिए यहाँ पे नशे की हालत में लिखा हुआ है यहाँ पे, ठीक है, तो नशे की हालत में दुर्घटना में मृत्यु होने पर न्यूनतम क्षतिपूर्ति की रकम कितनी होगी, है ना। और एक्चुअल में इसका जो the amount of minimum compensation payable on death, ठीक है, बेसिकली यहाँ पे डेथ की अगर बात करें तो payable on death due to accident in case of, तो नशे की हालत में तो कोई कंपनसेशन नहीं मिलता, लेकिन अगर सपोज किसी काम को करते वक्त अगर एम्प्लॉय की डेथ हो जाती है, ठीक है, तो डेथ के केस में जो है तो वह fifty percent of monthly wages into relevant factor उसका प्रोविज़न है, और इस केस में जो अधिकतम वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ का प्रोविज़न है, तो one lakh twenty thousand rupees, ठीक है। इस केस में नशे की हालत में तो इसको कुछ कुछ नहीं मिलेगा, ठीक है। नशे की हालत में तो एम्प्लॉयज़ को ऐसा कंपनसेशन का कोई प्रोविज़न नहीं है, ठीक है। लेकिन अगर इसी इसी काम को करने वक्त, जैसे मैंने बताया आपको कि परमानेंट जो टोटल डिसेबिलिटी हो गई या पार्शियल टोटल डिसेबिलिटी हो गई या डेथ हो गई, तो डेथ का जो प्रोविज़न है उसके अंदर fifty percent of monthly wage into जो भी रेलेवेंट फैक्टर होगा वह मिलेगा, या एक लाख बीस हज़ार रुपये, इन दोनों में से जो अधिक होगा वह उसको मिलेगा, ठीक है, ऐसा कंपनसेशन। नेक्स्ट है how many annexure is available in the workman compensation act 1923। तो वर्कमैन कंपनसेशन एक्ट 1923 के अंदर टोटल फोर एनेक्सर्स हैं। So option number A is the right answer, ठीक है। पूछा जा रहा है कितने शेड्यूल्स हैं, है ना, तो basically there are total four schedules, है ना, इज देयर. तो इस तरह से हम वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। वीडियो आपको कैसा लगा ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताएं। अगर वीडियो अगर अच्छा लगा तो अपने फ्रेंड्स एंड कलीग के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thanks for watching this video, have a nice day. कैसा रहा आपका एग्ज़ाम, जो भी अपकमिंग एग्ज़ाम्स आपने दिए हैं वो कैसे रहें, कमेंट बॉक्स में वो भी बताएं। साथ में अगर आपके एग्ज़ाम्स हो गए और आप उनके क्वेश्चन पेपर का सोल्यूशन चाहते हैं तो दिए जो हमारा डिस्क्रिप्शन है उसके अंदर मेल आईडी दिया हुआ है, तो उसमें ज़रूर उस पेपर को सेंड करें। Thanks for watching this video, have a nice day.